इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. फनजी अनम क्रीम एक सयोजन दवा है, जिसका इस्तेमाल विभिन प्रकार के तवचा संक्रमन के इलाज के लिए किया जाता है. यह संक्रमन पैदा करने वाले सूक्ष्म जीवों के खिलाफ काम करके सूजन के लक्षणों जैसे लालिमा, सूजन और खुजली को कम करता है. फनजी अनम क्रीम केवल बाहरी उप्योग के लिए है, और इसका उप्योग आपके डॉक्टर द्वारा सलाह के अनुसार किया जाना चाहिए. दवा की एक पतली परत केवल साफ और सूखे हाथों से तवचा के प्रभावे क्षेत्रों पर ही लगानी चाहिए. अगर यह आपकी आँखों, नाक, मूह या योनी में चला जाए तो पानी से धोलें. आपके लक्षनों में सुधार होने में कई दिनों से लेकर हफ्तों तक का समय लग सकता है, लेकिन आपको नियमित रूप से इस दवा का उप्योग करते रहना चाहिए. दवा की बहतर प्रभावकारिता सुनिश्चित करने के लिए उप्चार का कोस पूरक किया जाना चाहिए. यदि आपकी स्थिती में सुधार नहीं होता है या खराब हो जाता है, तो आपको अपने डॉक्टर से बात करनी चाहिए. इस दवा के सबसे आम साइड इफेक्ट में आवेदन स्थल पर खुजली, सुखापन, लालिमा और जलन शामिल है. ये आम तोर पर आत्मसीमित होते हैं. गंभीर दुषप्रभाव दूरलब हैं. यदि आपको किसी भी प्रकार की अलजी, चिकते, खुजली, सूजन, सांस लेने में तकलीफ आधी का अनुभव होता है, तो आपको डॉक्टर से परामर्ष करना चाहिए. इस दवा को लेने से पहले, अपने डॉक्टर को यह बताना जरूरी है, कि क्या आप उसी बीमारी या अन्य बीमारियों के लिए हाल ही में कोई अन्य दवा ले रही हैं या ले रही हैं. गर्भवती और स्तनपान कराने वाली महिलाओं को यह दवा उचित परामर्ष और सामर्ष लेना चाहिए. वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद